नमस्कार भागी की बात में आपका स्वागत है आज का भाग बताने के लिए मैं संजीव शांडिल लित्यागी एक बार फिर आया हूँ आज सम्वत 2080 बसंत रितों की शुकल पक्ष की चतुर दशी तिथी सुबह 9 बचकर 55 मिनट तक रहेगी उसके बाद पूर्णिमा तिथी सारे दिन रहेगी आज 24 मार्च दिन रविवार है पूर्वा फालगुनी नक्षतर सुबह 7 बचकर 33 मिनट तक रहेगा उसके बाद उत् दो बचकर 19 मिनट तक सिंग राशी में रहेगा फिर दो बचकर 20 मिनट से बाकी दिन कन्या राशी में रहेगा आज राहुकाल दिन में 4 बचकर 30 मिनट से शाम 6 बजे तक रहेगा और यम घंट योग दोपर 12 बजे से 1 बचकर 30 मिनट तक रहेगा आज छोटी होली का दिन है ह होलिका पूजन का समय दोपर बारे बजे से है महिलाएं आज होलिका पूजन जरूर करें एक कच्चे धागे या सूत को होलिका के चारो तरफ लपेड दें फिर रोली, फूल, अक्षत और सुगंद को अरपित करें फिर धूप, दीप जलाकर होलिका माता का पूजन करें उसके बाद मिस्ठान या गुंजिया चड़ाएं फिर अपनी-अपनी मनो कामना पूरी होने के लिए होलिका माता से प्रातना करें आज होलिका देहन का मुहर्थ शाम 7 वच कर 50 मिनट से है अब बात करते हैं बारे राशियों की आज हम राशी फल में आपको आपका लखी कलर और एक उपाए बताएंगे मेश राशी वाले जातकों के लिए आज लखी कलर रेड रहने वाला है संतान से आज आज आपको शुब सूचना प्राप्त होगी वरश राशी वाले जातकों के लिए आज शुब रंग नीला रहेगा आज आपकी माता का स्वास उत्तम रहने वाला है मिदुन राशी वाले जातकों के लिए आपके छोटे भाई भेन के व्यपार में और नौकरी स्थल पर तरक्की के योग बनते हैं आज मिदुन राशी वालो जातकों का लखी कलर ग्रीन रहने वाला है करक राशी वाले जातकों के लिए लखी कलर आज सफेद रहेगा आज आपके घर परिवार समारों के योग बनते हैं सिंग राशी वाले जातक आज सावधानी से दिन को बिताएं सूरे देव को अर्ग अर्पित करें आज आपका लखी कलर महरून रहेगा कन्य राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन वेर्थ के तनाव वाला रहेगा करम छेतर या व्यापार छेतर में आपको तनाव हो सकता है आज आप विश्डू सहस्तर नाम का पार्ट करके ही कारेस्थल पर जाएं आपका लखी कलर आज ग्रीन रहेगा तुला राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन प्रसंता से बीतेगा जो भी लोग कला ललित कला के छेतर में हैं उन्हें आज विशेश लाप की प्राप्ती होगी आज आपका लखी कलर वाइट और ग्रे रहने वाला है अब बात करते हैं व्रश्चिक राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन शुपता से भरा रहने वाला है आज आपको राजदरबार से किसी शुप सूचना मिलने की संभावना बन रही है आज आपका शुप रंग लाल रहने वाला है धनू राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन आनन्द और हर्शोल लाज से भरा रहेगा आपका शुब रंग आज गुलाबी रहने वाला है मकर राशी वाले जात्कों के लिए आज के दिन यात्रा करने में सावधानी रखनी चाहिए आपके लिए आज का शुब रंग आज नीला रहने वाला है कुम राशी वाले जातक आज के दिन सावधानी से गुजारें, हनुवान जी की सुबह पूजा करके ही घर से निकलें, आपका लगी कलर आज नीला रहने वाला है, अब बात करते हैं मीन राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं रहने वाला है, आज आप व्यर्थ के बाद विवाद से बचें, किसी दस्तावेच पर साइन ना करें, पीले रंग का कपड़ा पहनने से आज आज आपको लाब होगा, तो ये रहा बारे राशियों का राशी फल, अब आप सभी के लिए एक उपाय बता रहे हैं कि आपको होली वाले दिन क्या क करना है, जिससे आपको स्वास और अर्थ छेतर में लाब होगा, पुली के दिन सुर्योद्य के बाद एक गंटे के अंदर इसनान करके शीव मंदिर में जाकर अपनी अपनी राशी के रंग के नुसार गुलाल गंगजल मिश्रिजल में मिलाकर भगवान शीव को ओम नमे श किसी भी ग्रह से मिलने वाली ग्रह पीड़ा शान्त होगी, भागी की बात में आज इतना ही, नमस्कार!